थाना सैंसपूर छेतर अंतरगत रामपूर के शंकरपूर में नियाले के आदेश के बाद 2019 से बंद पड़ी पटाका फैक्टरी में विस्पोर्ट की खबर मिलने से संसनी फैल गई थाना सैंसपूर को रामपूर शंकरपूर निवासी शंशाद ने सूचना दी की मानसिक चिकिस साले शंकरपूर रोड पर बंद पड़ी फैटागा फैक्टरी में विस्पोर्ट हो गया है जिसके बाद मौके पर पहुंची सैंसपूर वसेला कोई पुलिस ने फायर सर्विस क सायोग से फैक्टरी का द्रवाजा तोड़ा तो अंदर का नजारा देख सब दंग रह गए फैक्टरी के अंदर सेहसपूर में तेनात अभी सूचना इकाई एलाईयू के कॉंस्टेवल शादाब जोकी उक्त फैक्टरी में एलाईयू उप निरिक्षक अर्विन दंगवाल के साथ निरिक्षन के लिए आय हुए थे गायल अवस्था में मिले कॉंस्टेवल शादाब को 108 की सायता से क्यलाश अस्पताल देरादून भेजा गया फैयर सर्विस द्वारा फैक्टरी में लगी आग पर काबू पाया गया फिल्ड यूनिट वबम डिस्पोलियल टीम द् थाना अंद्यक्ष का कार्यवार देख रही एस्पी को जुवलंशिल पजारतों के निस्तारन हितू एक रिपोर्ट सोपी गई इसी रिपोर्ट के आधार पर माननी ये नियालने में फैक्टरी से सम्मंदित रिपोर्ट बेजी जाएगी